नमस्कार, SM NEWS में आप सभी का स्वागत है। मैं सरिता कुमार और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हमारे साथ है एडवोकेट I R SINGH ji, जो कि बहुजन समाज के बहुत बड़े एक्टिविस्ट हैं और बहुजन समाज को जागरूक करने के लिए हमेशा तत्पर रहते हैं। पहले तो मैं इनका धन्यवाद करना चाहूँगी हमारे चैनल से बात करने के लिए। धन्यवाद सर आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद जी मैडम।
आज हम इनसे पूछना चाहेंगे, क्या मनुष्य के संपूर्ण विकास के लिए बौद्ध धर्म आवश्यक है?
मैडम, जो बौद्ध धर्म के संबंध में बात है कि मनुष्य के चतुर्मुखी विकास के लिए बौद्ध धर्म आवश्यक है, मैं आपको बतला दूँ कि मनुष्य के पैरामाउंट वेलफेयर के लिए, चतुर्मुखी विकास के लिए बौद्ध धर्म ही आवश्यक है, क्योंकि आधुनिक युग विज्ञान का युग है और बौद्ध धर्म भी एक एक विज्ञान पर आधारित धर्म है और मनुष्य विकास नहीं कर सकता। और मैं एक शायर की आपको बात बता दूँ कि कि घायल तो हर परिंदा है यहाँ पर, लेकिन जो उड़ सके जिंदा है वो। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि हम लोग जीवन में कभी भी अगर हम विज्ञान के हिसाब से चलेंगे तो न केवल मनुष्य का कल्याण होगा बौद्ध धर्म से, बल्कि हर जीव जंतु का कल्याण होगा, प्राणी जगत का होगा और जो इकोनॉमिक सिस्टम पेड़ पौधे उनका भी होगा, क्योंकि बौद्ध धर्म में को हर आदमी को, हर पक्षी को, हर प्राणी को, हर एक पौधे को भी अपना जीवन जीने का अधिकार है। इसलिए बौद्ध धर्म के बिना हम मनुष्य का चतुर्मुखी विकास की की हम कल्पना ही नहीं कर सकते। और बौद्ध धर्म मानवता के लिए इतना ही आवश्यकता है जितना मनुष्य के जीवन के लिए ऑक्सीजन आवश्यक होती है।
जी।
इसलिए बौद्ध धर्म की बात में जब मनुष्य के चतुर्मुखी विकास की बात करते हैं तो हम मनुष्य क्या चाहते हैं कि उनका जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट है वो भी हो, रिलीजियस डेवलपमेंट हो, इकोनॉमिकली हो, और सोशल जो एम्पावरमेंट की बात है कि कि सामाजिक समानता वाली जो बात है, बौद्ध धर्म के अलावा इस पर कोई खरा नहीं उतरता। सारे धर्म कहते हैं कि मनुष्य को शोषण करना चाहिए, ऊंचा नीचा है। और मैं आपको बता दूं कि केवल बौद्ध धर्म ही व्यक्तिगत में पूरी तरह से समानता का धर्म है। मुसलमान धर्म में भी भारत के अंदर छुआछात है। एक एक शेर है कि एक ही सब में खड़े हैं महमूद और न्याज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। तो वो जो बात थी शुरू में थी, लेकिन जब भारत में क्योंकि जो शुल्कास्ट के लोग थे या अन्य जाति के लोग जब इस्लाम में आए तो उन्होंने अपनी जातियों को बरकरार रखा, इसलिए वो धर्म को खा गए उसको। लेकिन बुद्ध के धर्म में जब आता है तो यहाँ पर ना कोई राजा है, ना कोई रंग है, ना कोई छोटा है, ना बड़ा है, यहाँ सब लोग ज़रूरी हैं। और स्त्री के लिए जो आज़ादी की बात है वो सबसे ज़्यादा फॉरवर्ड जो रिलीजन है वो बुद्ध का धर्म है। और स्त्रियों के न केवल उनकी शिक्षा के संबंध में, बल्कि उनके स्वाभिमान के संबंध में, उनके सम्मान के संबंध में, उनका सोशल स्टेटस क्या होना चाहिए, एजुकेशनल स्टेटस क्या होना चाहिए। यहाँ स्त्री और पुरुष में कोई भी बुद्ध का धर्म कोई आ, कोई कोई रेखा नहीं खींचता, कोई विभाजन नहीं करता, वो बराबर अधिकार देना चाहता है उनका। तो इसलिए जो मानवता के चतुर्मुखी विकास की बात है, जो ह्यूमनिटी के ऑलराउंड डेवलपमेंट की बात है, केवल वो बौद्ध धर्म से ही आशा करी जा सकती है। और बौद्ध धर्म कोई निराशा का धर्म नहीं है, एक आशा का धर्म है। और बौद्ध धर्म आपको ये बुद्धि देता है, जो ज्ञान के स्रोत के संबंध में बौद्ध धर्म बताया गया है कि भाई आप डायरेक्ट आंखों से ज्ञान देख रहे हो कि देख रहे हो कि आपकी यहाँ आग जल रही है, आप यहाँ धुआं है, तो आप जो अनुमान से ज्ञान प्राप्त करते हो इन्फ्रेंस से कि भाई वहाँ पर यहाँ पर धुआं है तो यहाँ आग भी होगी, तो इसलिए ज्ञान का जो स्रोत डायरेक्ट का प्रत्यक्ष रूप से वो चार्वाक के दर्शन में है। लेकिन बुद्ध ने ज्ञान के स्रोत के बारे में दो चीज़ों को इस्तेमाल करा है, एक उन्होंने करा है एक उन्होंने करा है प्रत्यक्ष को और एक अनुमान को, कि मनुष्य एक अनुमान लगा ले कि मैं यहाँ से यहाँ तक कूद नहीं सकता, ये उसका ज्ञान है। लेकिन बुद्ध के धर्म में चार महाभूताज हैं, फोर महाभूताज उन्होंने बताए हैं और हिंदू धर्म में पांच बताए गए हैं। उन फार महाभूताज में एक तो पृथ्वी है, एक वायु है, एक अग्नि है और दूसरा हमारा जल है, जिनको हम कह सकते हैं नीर है और पृथ्वी है, और एक हम उनके धातु के संबंधित पृथ्वी को कह सकते हैं और वायु है और अपना अग्नि है। तो इस तरह जल वगैरह ये मिला के चार महाभूताज बनाए गए हैं। इन चारों के जुड़ने को, संयोग को हम जीवन कहते हैं, इनके बिछड़ जाने को मृत्यु कहते हैं। तो इसलिए बौद्ध धर्म में जो विकास वाली प्रक्रिया है, बौद्ध धर्म को किसी को नीचा दिखाना या बौद्ध धर्म में किसी भी किसी उसको नीचा दिखाना या उनके उनकी इस तरह बात करनी कि भाई उनका इनका मनुष्य विकास नहीं कर सकता। मनुष्य अपना तो विकास कर सकता है, लेकिन संपूर्ण मनुष्य का निस्वार्थ रूप से नहीं कर सकता। एक भाईचारे के अर्थ के संबंध में जो बात है कि चारा है तो भाई नहीं है, लेकिन बौद्ध धर्म में बिना किसी स्वार्थ के मनुष्य की कैसे सेवा की जा सकती है, ये हमें बुद्ध का धर्म सिखाता है। और बौद्ध धर्म के मनुष्य के मानव के विकास के लिए बौद्ध धर्म अत्यंत आवश्यकता है। और बौद्ध धर्म ही निस्वार्थता और भाईचारे पर और इक्वलिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी पर आधारित धर्म है। इसलिए चतुर्मुखी विकास केवल बौद्ध धर्म से ही भारत का कल्याण होगा। आज भारत को पूरे विश्व में जो सम्मान मिल रहा है वो केवल बौद्ध धर्म के कारण मिल रहा है और बाकी किसी कारण नहीं मिल रहा। और भारत का जो सोशल स्टेटस उठेगा कि सब लोग समान होंगे, केवल बौद्ध धर्म से होगा, हिंदू धर्म से कुछ नहीं होगा। इसलिए सब धर्म, ये जब बुद्ध धर्म का सूर्य उगता है तो सारे धर्म ऐसे छिप जाते हैं जैसे कि अंधकार अपने आप दूर हो जाता है। और एक मुझे कुबलई खान का जो बौद्ध धर्म के अपने मंगोल वाले बौद्ध धर्म के प्रचारक थे, उन्होंने ये कहा था, उन्होंने चंगेज खां, कुबलई खान वगैरह ने, कि जिस प्रकार सारी उंगलियां एक हथेली से निकली हैं, उसी प्रकार इस विश्व के सारे धर्म बौद्ध धर्म से ही निकले हुए हैं।
धन्यवाद सर आपका।
Thank you madam, thank you.
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।